बारत segundo में पाकिस्तान के ख virtues कornे बाले इस च्राफ मुगाबले के लिए अपने टिम का एनॉंस कर दिया और सारे धाकर खिल खिलारी का वपसी crappy वदा दे कि editing दोस्तों बहुत दिनों के पहले अगर आप भी चाहते हैं कि टीम इंडिया इस एस्याकप 2013 को जी दे तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और भने रही है इस वीडियो में एंड तक तो चलिए दोस्तों बात करते हैं वैसा कि आप लोगों को पता होगा दोस्तों कि इसी सीजन एस्याकप का श्टार्ट 30 अगस से होने वला है दोस्तों आपको बता दे कि इसी मेंने 30 तारिक से एस्याकप का आगाज होने जा रहा है जो कि पाकिस्तान और नेपाल के बीच 3 बज़े से खेला जाएगा दोस्तों आपको बता दे कि इस मेच को आप लाइप पर सारन होट च्टार पे भी देख सकते है दोस्तों आपको बतादे कि पाकिस्तान और नेपाल के बीज पहला मैश जयाना है वही दूसरा मैश पंगलादेश और सीर लंका के बीज तीन बजे से ही 31 तारी को खेला जाना है दोस्तों आपको बतादे कि भारती टीम का मुकाबला जो पाकिस्तान के किलाब सबसे बड़ा मुकाबला होने वाला है इस साल तो हैर 23 का एस याकब में सबसे बड़ा मुकाबला है तो सितंबर तो हैर 23 को सबसे बड़ा मुकाबला किला जाएगा पाकिस्तान और भारत के बीच दोस्तों आपको बता दें कि यह मैच 3 बज़े से सुरू होगा और इसी मैच के लिए जो टीम इंडिया ने अपना प्लेइंग 11 खोसित किया है वो देख करके आप भी हैरान वो परिसान रहे जाओगे भारती टीम ने एसिया कप 23 के लिए 17 खिलारियों का प्लेइलिस्ट चारी किया है क्योंकि यह पहुत दीनों के बाद टीम इंडिया में वापसी कर रहे है दोस्तो आपको बता दें कि टीम इंडिया के लिए आएंगे रोही सर्मा और उसके साथ देते हुए नजराएंगे सुबमन गिल तो चलिए दोस्तो इस वीडियो में 20 तार से बात करते हैं और विस लेसन करते हैं टीम इंडिया का प्लेयर लिष्ट और कप्तान वाइस केप्टेन सबी का तो चलिए दोस्तो बात करते हैं दोस्तों आपको बता दे कि पहले नमर पे रोही सरमादा कप्तान आएंगे जो की खराब फॉम से जूज रहे हैं और इतने एक बढ़िया फॉम में भी नहीं है वहीं पूसके साथ दे निकले आएंगे सुमन गिल और तीसरे नमर पे दोस्तों बिराट कोली खेलते हुए नज काल और बांदा रहेंगे क्योंकि से चेहर बहुत दोस्तों पाना फॉम को परक्रारा रखना चाहेंगे वहीं बात करें दोसटों करते हैं कापी दिनों बाद वापसी करते हुए केल राहूली बहुत तोर विकेट की परवल्लेबाद खेलते हुए नज़र आएंगे क्योंकि A.C.A. कप का सवाल है तो इसलिए केल राहूली खेलते हुए नज़र आएंगे वहीं पर बात करें दो तो वाइस केपिन हर्दीक पान्या साथवे नबर पर खेलते हुए नज़र आएंगे आपको बैटिंग करते हुए और बोलिंग का परदसन करते हुए नज़र आएंगे दोस्का रिकोड़ इतना पर यह नज़र आएंगे हूँ बात करें दोस्तों दस्वे नमर का चस्परीद बुमरा इसमेट में खेलते हुए नज़र आएंगे आपको दस्याइब यहीं बात करें दोस्तों 11 ज्यार थे तो महम से किराज के रूप में साबित हुआ है दोस्तों आपको बता दे कि और भी कई खेलारी है जैसे कि सर्दुल ठाकूर होगे अक्चर पडेल कुल्दिप यादव और परसिद्धिक्रिशना और स्टेट बैक खेलारी के रूप में संजु सैंसन भी उपलब्द है आपको बता दे द प्लेंग 11 किस रूप में देखना चाते हैं और कौन कैप्टान होगा और आपके हिसाब से कौन से वह तीन सुपरफास्ट बोलर होंगे और कौन से स्पीनर बोलर होंगे, कौन ओल रॉनर होगा और कौन बैट्समेन होगा और किस करम से आप किसको खिलाएंगे आपना कीमती राइ कमेंट करके जरूर दे और इस वीडियो में कुछ बेचा लगा हो तो वीडियो कलैकर के चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे और इस वीडियो को सेर भी कर दीजिएगा तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक क्लिए लव यू आल बाई